Hello everyone, I am Amit Tiwari from tiwari.net और ये है हमारी Google Analytics series का सेकंड पार्ट। फर्स्ट पार्ट में हमने Google Analytics को Google Tag Manager के जरिए किसी भी वेबसाइट के साथ में कनेक्ट करना सीखा है। जब आप Google Tag Manager को यूज करके Google Analytics को अपनी वेबसाइट के साथ में कनेक्ट करते हैं तो आप भारी भरकम प्लगइन और सेटअप से बच जाते हैं और इसी Google Tag Manager connection को यूज करके आप बाकी दूसरे टूल्स को अपनी वेबसाइट के साथ में लिंक कर सकते हैं। आपकी वेबसाइट पर जावास्क्रिप्ट बहुत कम ऐड होता है। तो ये था हमारा फर्स्ट पार्ट। इस वीडियो को अभी तक आपने अगर नहीं देखा है तो इसका लिंक आपको टॉप राइट कॉर्नर में दिखाई दे रहा होगा और इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। नाउ अब हम आते हैं सेकंड पार्ट की तरफ, आज की वीडियो के टॉपिक के ऊपर, जिसमें हम देखेंगे Google Analytics के होम स्क्रीन को डैशबोर्ड पर किस किस टाइप की चीजें आपको मिलती हैं, क्या रिपोर्ट्स आपको मिलती हैं। इसके अलावा हम Google Analytics के Admin Settings को देखेंगे, जो इंपॉर्टेंट Admin Settings होती हैं उनको देखेंगे, डेटा रिटेंशन वगैरह की सेटिंग्स को जानेंगे और हम देखेंगे कि आखिर Google Analytics में आप कैसे Events को बना सकते हो, कस्टम Events को, और कैसे आप नए Conversion गोल्स को सेटअप कर सकते हो। Events और Conversion के बाद हम देखेंगे कि आखिर आप Google Analytics को गूगल के बाकी दूसरे टूल्स के साथ में कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल गूगल एड्स या फिर गूगल सर्च कंसोल। आप इन सारे टूल्स को एक साथ Google Analytics के साथ में कनेक्ट करके सारा डेटा एक साथ एनालाइज कर सकते हैं। सो ये सारे टॉपिक्स कवर्ड होंगे आज के इस सेकंड पार्ट में, और थर्ड पार्ट में हम जानेंगे कि आखिर Google Analytics में जो रिपोर्ट्स वाला सेक्शन होता है, जो टैब होता है, इसको कैसे आप मास्टर कर सकते हैं, कैसे आप इसको कस्टमाइज करके यूज कर सकते हैं। बट इस थर्ड पार्ट का जो वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेगा जब आपने सब्सक्राइब कर रखा है। So if you are not subscribed, आपने बेल वेल नहीं दबाई है, तो यही सही टाइम है। इसके बाद हम शुरू करते हैं सेकंड पार्ट आज का। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर। सो, अब हम आ गए हैं Google Analytics के मेन होम पेज पर। इस डैशबोर्ड में यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन मिलती है काम की, बट बहुत सारी इन्फॉर्मेशन ऐसी हैं जिनको आप बहुत ज़्यादा टाइम तक एक्सप्लोर नहीं कर सकते हैं, यूज़ नहीं कर सकते हैं। यहाँ पर एक एक तरह से सारी की सारी रिपोर्ट्स का एक स्नैपशॉट दिखाई दे रहा है। सो यहाँ पर आपको आपके लास्ट सेवन डेज में जितने भी यूजर्स मिले हैं, न्यू यूजर्स मिले हैं, जितने भी हमारे पास इवेंट के काउंट्स हैं, Conversion है, इन सब का एक स्नैपशॉट मिल जाता है। यूजर्स इन लास्ट थर्टी मिनट्स की डिटेल मिल रही है। इसके अलावा यहाँ पर नीचे कुछ आपको एआई बेस्ड इनसाइट्स मिलती हैं, सजेशन मिलते हैं, बट इन सब के ऊपर हम बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड नहीं करने वाले हैं because ये हर वेबसाइट के लिए डायनेमिक होती है और जब आप एडवांस सेटिंग्स को यूज़ कर सकते हैं, ज़्यादा डेटा निकाल सकते हैं, इनसाइट्स निकाल सकते हैं, तो फिर आपको यहाँ पर टाइम लगाने की क्या ज़रूरत है। ना होम पेज के अलावा आपको जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट टैब्स दिखाई दे रही हैं वो हैं रिपोर्ट्स, एक्सप्लोर और एडवर्टाइजिंग। यहाँ पर बहुत सारी रिपोर्ट्स मिल जाती हैं, आपको अलग अलग टाइप के फनल बनाने की फैसिलिटी मिलती है और एडवर्टाइजिंग रिलेटेड बहुत सारे फंक्शन मिलते हैं। बट इन तीनों पर आने से पहले हम जाएंगे और Google Analytics के कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स को देखेंगे जिन पर आपको सबसे पहले फोकस करना है। उसके बाद हम इस रिपोर्ट्स, एक्सप्लोर और एडवर्टाइजिंग टैब को देखेंगे। सो हम आ जाते हैं Admin Settings पर। सबसे पहले और ये Admin Settings जो है वो Google Analytics की अभी अभी चेंज की गई है, इनको एक नया लुक दिया गया है। इसलिए अगर आप Google Analytics को बहुत टाइम से यूज़ भी कर रहे हैं तो भी आपको बहुत सारे ऑप्शन इधर उधर बिखरे हुए मिल सकते हैं, थोड़ा सा कंफ्यूजन रहेगा। So let's go through it and कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग्स जिन्हें हमें चेंज करना जरूरी है उनको एक बार देख लेते हैं। uh, सबसे पहले यहाँ पर अकाउंट रिलेटेड सेटिंग्स है। अगर आपको अपने अकाउंट में किसी दूसरे पर्सन को, uh, किसी वेंडर को, क्लाइंट को, किसी भी कलीग को अगर आपको एक्सेस देना है तो उसके लिए आप कैसे करेंगे, ये चीज़ यहाँ पर हम देख लेते हैं। आपको आना होगा अकाउंट सेटिंग्स में और इसके बाद अकाउंट एक्सेस मैनेजमेंट पर आपको क्लिक करना होगा और इस तरह से यहाँ पर विंडो ओपन होगी जहाँ पर आपको ये प्लस बटन दिखाई देगा। आप इस पर क्लिक करके यूजर्स को ऐड कर सकते हैं। ऐड यूजर्स विंडो आ जाएगी इस तरह से और आप ईमेल आईडी को एंटर करेंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारे अलग-अलग लेवल के एक्सेस दिखाई दे रहे हैं। फॉर एग्जांपल सिर्फ व्यूअर है या कोई एनालिस्ट है या मार्केटर है, एडिटर है, एडमिन है। आप जिस भी लेवल का एक्सेस देना चाहते हैं उस लेवल का एक्सेस आप यहाँ पर सेलेक्ट करके ईमेल आईडी को एंटर करेंगे और आप एक्सेस को शेयर कर पाएंगे। ऐड बटन को क्लिक करना जरूरी है ऑफकोर्स। बट अगेन ये जो बेसिक सेटिंग्स हैं इनको आप अपने आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। हम आ जाते हैं कुछ अच्छे ऑप्शंस के ऊपर। डेटा कलेक्शन, डेटा कलेक्शन पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पर डेटा रिटेंशन नाम की एक सेटिंग दिखाई दे रही है आपको, राइट। यहाँ पर डेटा रिटेंशन सेटिंग में जब आप जाते हैं तो आपको दिखाई दे रहा है इवेंट डेटा रिटेंशन 2 मंथ्स, यानी कि Google Analytics बाय डिफॉल्ट आपके जो Events हैं, जो Conversions हैं, उसका सिर्फ 2 महीने का डेटा रखने वाला है। अगर आप इस सेटिंग को अभी चेंज नहीं करते हैं तो Google Analytics आपके सारी वेबसाइट के जितने भी इवेंट हैं, Conversions हैं, उन सबका डेटा 2 महीने बाद डिलीट कर देगा। तो हम यहाँ पर चेंज करेंगे इसको 2 महीने से हटाकर 14 मंथ्स कर देंगे। ओके, नाउ 14 मंथ्स तक आपकी वेबसाइट का डेटा आपके Google Analytics डैशबोर्ड में सेव रहेगा। नाउ इसे बाय डिफॉल्ट 14 मंथ्स का होना चाहिए, बट गूगल बीइंग गूगल अपना स्टोरेज जो है वो थोड़ा बचाने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पर 2 महीने बाय डिफॉल्ट है, आप इसे 14 मंथ्स करेंगे और ये जो reset user data on new activity click है इसको ऑन रहने देंगे एंड then इसके बाद हम सेव बटन पर क्लिक कर देंगे। ओके, सो डेटा रिटेंशन की सेटिंग हो गई है। इसके अलावा एक छोटी सी सेटिंग है, इसको और देख लेते हैं। अगर आपको कभी इन फ्यूचर दोबारा से Google Analytics की अपनी मेजरमेंट आईडी की जरूरत पड़ती है तो आपको यहीं पर डेटा कलेक्शन एंड मॉडिफिकेशन वाली सेटिंग में डेटा स्ट्रीम्स पर जाना है और यहाँ पर आपको अपनी स्ट्रीम सेलेक्ट करनी होगी और ये मेजरमेंट आईडी आपको यहाँ मिल जाएगी। सिर्फ थोड़ी सी छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, इसे जानना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको गूगल पर जाकर एक फालतू में सर्च ना करनी पड़े। मेजरमेंट आईडी कहाँ मिलेगी आपको? Admin Settings में डेटा कलेक्शन एंड मॉडिफिकेशन पर आना है और इसके बाद डेटा स्ट्रीम्स में जाकर डेटा स्ट्रीम को सेलेक्ट कर लेना है। ओके, इसके बाद हम आते हैं इवेंट और Conversions पर। Google Analytics का जो पूरा पावर है वो Events के ऊपर बेस्ड है। Google Analytics यानी कि GA4 जिसे पहले कहते थे, वो बाय डिफॉल्ट अपने आप ऑटोमेटिकली बहुत सारे Events को, बहुत सारे Conversions को ऑटोमेटिकली आपकी वेबसाइट के लिए बना देता है। बट अगर आप बनी बनाई टेम्पलेट चीजें करना चाहते हैं तो फिर आप इस चैनल के व्यूअर नहीं हैं। <laughs> बट अगर आप इस चैनल के व्यूअर हैं तो आप टेम्पलेट पर नहीं जाना चाहते हैं, आप बनी बनाई सेटिंग्स को नहीं यूज़ करना चाहते हैं, आप एडवांस चीज़ें देखना चाहते हैं। सो हम आएंगे डेटा डिस्प्ले पर और यहाँ पर हम इवेंट पर क्लिक करेंगे। Events, not event, my mistake. Now एकदम नई प्रॉपर्टी है, एकदम नई Google Analytics प्रॉपर्टी जिसे हमने थोड़ी देर पहले बनाया है और अपनी वेबसाइट के साथ में गूगल टैग मैनेजर के जरिए कनेक्ट किया है। व्यूज़ के नाम पर सिर्फ एक व्यू अभी तक इसे मिला है जो कि हमने ही किया है, बट फिर भी गूगल ने first visit, page view, scroll, session start नाम के Events अपने आप बना दिए हैं। नाउ यहाँ पर हम अपने नए खुद के Events बनाकर देखेंगे, बट उससे पहले यहाँ पर एक छोटी सी चीज़ आप जो नोटिस कर रहे होंगे, बेबी अगर नहीं कर रहे हैं तो आप ध्यान दीजिए, यहाँ पर जितने भी इवेंट के नेम है वो सब के सब स्मॉल लेटर्स में है। ओके, पेज व्यू में P A J E small है, व्यू में V I E W small है, और दो वर्ड्स के बीच में जो ज्वाइन करने का तरीका है वो स्पेस नहीं है, डैश नहीं है, अंडरस्कोर है। सो, जब भी आप अपने Google Analytics डैशबोर्ड में कोई भी इवेंट बनाएंगे तो जो उसका नाम है वो हमेशा स्मॉल लेटर्स में होगा और वर्ड को ज्वाइन किया जाएगा अंडरस्कोर के साथ में। ओके, सो जब भी आप इवेंट बनाएंगे इस चीज़ का ध्यान आप रखेंगे ताकि आपकी जो इवेंट है वो Google Analytics में अच्छी तरीके से यूज हो पाए। सो यहाँ पर हम क्रिएट इवेंट नाम का एक बटन क्लिक करेंगे और फिर यहाँ पर आपको एक क्रिएट बटन फिर से दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। राइट नाउ अब हम अपने इवेंट को बनाएंगे। यहाँ पर हमारा इवेंट क्या हो सकता है, let's say कि ये हमारी एक डेमो ई कॉमर्स वेबसाइट है, इस पर कोई पर्सन किसी प्रोडक्ट को परचेज कर लेता है। Let's say एक हाफ स्लीव टी शर्ट है, इसको परचेज कर लिया मैंने, और इसको परचेज करने के बाद जो वेबसाइट है वो ऑटोमेटिकली मुझे एक प्रोडक्ट परचेज का जो थैंक यू पेज होता है वो दिखाती है। राइट, सो मेरा पेज है थैंक डैश यू. ओके, ये अभी फोर ओ फोर होगा बिकॉज इस टाइप का कोई पेज है नहीं इस वेबसाइट पर। बट लेट्स से हम चाहते हैं कि जब भी कोई यूजर हमारी वेबसाइट पर कोई प्रोडक्ट परचेज करे तो उसे थैंक यू पेज दिखाई दे। बट लेट्स से कि जब भी कोई यूजर हमारी वेबसाइट पर कोई भी प्रोडक्ट परचेज करता है तो उसे थैंक यू पेज दिखाई देता है। सो, हम ये मान सकते हैं कि अगर हमारी वेबसाइट पर एक महीने में एक हज़ार लोग थैंक यू पेज देख रहे हैं तो इसका मतलब है कि कुछ लोगों ने एक हज़ार बार उस प्रोडक्ट को परचेज किया है। मे बी जस्ट फाइव हंड्रेड लोगों ने दो, दो टी शर्ट परचेज किए तो एक हज़ार बार प्रोडक्ट जो है वो हमारा बिका है। सो थैंक यू पेज की visit equals to the number of the times someone has bought our product. Okay, so हम इस थैंक यू पेज की विजिट को ट्रैक करेंगे जिससे हमें पता लग जाएगा कि हमारा प्रोडक्ट कितनी बार बिका है। ठीक है, सो यहाँ पर इस सेटिंग को हमें Google Analytics में करना होगा। यहाँ पर हम इवेंट नेम क्या डालेंगे, thank underscore you. Okay, T H A N K all small underscore Y O U all small. ठीक है, कोई भी कैप्स में लेटर वर्ड नहीं होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर event name equals to what, यहाँ पर हम क्या ट्रैक करना चाह रहे हैं, हम यहाँ पर ट्रैक करना चाह रहे हैं पेज का व्यू, थैंक यू पेज के व्यू। तो यहाँ पर हम वैल्यू में एंटर करेंगे। यहाँ पर इवेंट नेम इक्वल्स ऑलरेडी अपने आप फील्ड है, आपको कुछ भी चेंज करने की जरूरत नहीं है। वैल्यू क्या होगी, पेज view. Page view Google Analytics का अपना खुद का इवेंट नेम है, इसे आपको page view exactly as it is type करना होगा। इसके बाद हमें क्लिक करना होगा इस ऐड कंडीशन बटन पर। ओके, नाउ कंडीशन क्या है? पेज लोकेशन, राइट। ये जो पेज व्यू हुआ है इस पेज की लोकेशन क्या है? इस पेज की लोकेशन है पेज अंडरस्कोर लोकेशन, ये पैरामीटर नेम हो गया। इसके बाद operator equals and equal value क्या होनी चाहिए, इस पेज का पाथ क्या है, यहां पर हम इसे क्लिक करके पूरा कॉपी कर लेते हैं एंड then यहां पर हम पेस्ट कर देंगे इस वैल्यू को, right. Once we have pasted, यहां पर ये हमारा इवेंट जो है वो एकदम बनने वाला है सही सही। Event name equals to page view, यानी कि जो इवेंट का नेम है वो पेज व्यू है, पेज को देखना है, और जो पैरामीटर है वो है पेज की लोकेशन, और लोकेशन क्या है पेज की, e com dot click local dot I N slash thank dash you. ये कंडीशन परफेक्ट बन गई है। यहां पर copy parameters from the source event, why? Because जो पेज व्यू है ये एक सोर्स इवेंट है। Google Analytics अपने आप ऑटोमेटिकली जितने भी Events को बनाता है उन्हें सोर्स इवेंट कहा जाता है। ओके, सो यहाँ पर हम इस, अ, चेक बॉक्स को टिक रहने देंगे, बाय डिफॉल्ट टिक रहता है, आपको यहाँ पर और कोई चेंज करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ आप क्लिक करेंगे क्रिएट बटन पर और ये हमारा कस्टम इवेंट बन गया है। नाउ हमने एक सिंपल टाइप का इवेंट बना लिया है जो किसी पेज पर होने वाले व्यूज को अपने आप से ट्रैक करता है। नाउ अब हम एक दूसरा डिफरेंट टाइप का कॉम्प्लेक्स इवेंट बनाने की कोशिश करते हैं, जिसमें हम ये देखेंगे कि हमारी इस ई कॉमर्स website में जितने भी प्रोडक्ट पेजेस हैं उन प्रोडक्ट पेजेस को कितना ट्रैफिक Facebook से मिल रहा है, ओके, या Instagram से मिल रहा है। सो हमारी website पर जितने भी प्रोडक्ट पेजेस हैं, एक्स वाई जेड कितने भी प्रोडक्ट पेज हो सकते हैं, उनको जो ट्रैफिक मिल रहा है वो Instagram से कितने ट्रैफिक मिल रहा है, ये आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए अपने Google Analytics अकाउंट में। Google Analytics बाय डिफॉल्ट आपको ये इन्फॉर्मेशन देता है कि आपको कितना रेफरल ट्रैफिक मिल रहा है और कितना ट्रैफिक आपको आ, किसी सोशल मीडिया चैनल से मिल रहा है। बट यहाँ पर हम ये नहीं देखना चाहते हैं कि पूरी website को कितना ट्रैफिक मिल रहा है, बल्कि हम ये देखना चाहते हैं कि हमारे प्रोडक्ट पेजेस को कितना ट्रैफिक मिल रहा है Instagram से। इंस्टेंटली हमें पता लगना चाहिए। और जब भी कोई भी एक प्रोडक्ट पेज को व्यू मिलता है Instagram से तो वो एक इवेंट के तौर पर रिकॉर्ड होना चाहिए। तो ये सेटिंग हम कैसे करेंगे, वापस आएंगे Google Analytics इसी डैशबोर्ड में। यहाँ पर हम ऑलरेडी क्रिएट इवेंट नाम के इस पॉपअप पर हैं। यहाँ पर हम अगेन क्लिक करेंगे क्रिएट पर और यहाँ पर हम इस इवेंट को नाम देते हैं Instagram product visit. Okay, and then इसके बाद यहाँ पर इवेंट नेम ऑलरेडी इक्वल्स पर सेट है, यहाँ पर हम वैल्यू देंगे page underscore view. Okay, now अब हम एक कंडीशन ऐड करेंगे, ऐड कंडीशन बटन पर क्लिक करके, और यहां पर होगा page location. But page location में इक्वल्स को नहीं हम यूज करेंगे, हम पेज लोकेशन में कंटेन्स ऑपरेटर को सेलेक्ट करते हैं। Now contains operator में यहां पर वैल्यू क्या होगी, slash product slash. Why? Because जैसे हम अपनी वेबसाइट पर आकर देखते हैं, यहाँ पर जितने भी प्रोडक्ट्स हैं, जितने भी प्रोडक्ट्स के पेजेस हैं, उन सब के यूआरएल में स्लैश प्रोडक्ट स्लैश है। Okay, so it is safe to say कि अगर कोई प्रोडक्ट होगा हमारी इस वेबसाइट पर तो उसके यूआरएल में स्लैश प्रोडक्ट स्लैश जरूर होगा। ओके, अगर किसी भी पेज को विजिट करें, यहाँ पर लेट से हमने अभी कैटेगरी चेंज की है और हम आते हैं एक दूसरे प्रोडक्ट पर, इसके भी यूआरएल में आपको दिखाई दे रहा है कि slash product slash and then इसके बाद स्लग है। Okay, so domain slash product slash slug. So यहाँ पर हम आ गए और हमने पेज लोकेशन में कंटेन्स डाला, इक्वल्स नहीं, अदरवाइज इसी पर्टिकुलर स्लग को सर्च करेगा Google Analytics. तो हम यहाँ पर कंटेन्स को सिलेक्ट करेंगे एंड then इसके बाद स्लैश प्रोडक्ट स्लैश। ठीक है, नाउ हमें एक और कंडीशन ऐड करनी पड़ेगी Instagram से रेफरल को निकालने के लिए, because अभी तक हमने पेज व्यू ट्रैक किए हैं जो कि प्रोडक्ट पेजेस के हैं, बट ये Instagram से आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं ये कैसे पता लगेगा Google Analytics को। तो यहाँ पर हम पैरामीटर्स में सेलेक्ट करेंगे पेज रेफरल। पेज रेफरल क्या है? इक्वल्स Instagram. सो जब भी किसी प्रोडक्ट पेज की विजिट होगी जिसको Instagram से रेफर किया जा रहा है तो वो यहाँ पर अपने आप इस इवेंट में सेलेक्ट हो जाएगी। यहाँ पर copy parameters from source event already selected है, आपको सिर्फ क्लिक करना होगा क्रिएट बटन पर। सो, अब हमारा Instagram प्रोडक्ट विजिट नाम का ये इवेंट उन सारे प्रोडक्ट पेजेस की विजिट को ट्रैक करेगा, दिखाएगा Google Analytics डैशबोर्ड में अलग से जो Instagram से हो रही हैं। नाउ ये थे Events. अब हम आते हैं Conversion पर। Conversion ऐसे इवेंट हैं जिन्हें आप गोल अल्टीमेट मानना चाहते हैं, जो आपकी वेबसाइट पर ऐसे एक्शन जो जब भी हो जाते हैं तो आपकी वेबसाइट का जो गोल था वो कंप्लीट हो जाता है। सो Conversion एक्चुअली में क्रिएट करना बहुत ही ईजी टास्क है। सो Conversion को बनाने के लिए हमें यहाँ पर सिर्फ न्यू Conversion इवेंट पर क्लिक करना है और जिस भी इवेंट को आप Conversion के तौर पर ट्रैक करना चाहते हैं उस इवेंट का नाम देना होगा। फॉर एग्जांपल अभी हमने Instagram underscore product underscore visit नाम का इवेंट बनाया है। अगर उस इवेंट को हम एज गोल सेट कर लेते हैं तो हम यहाँ पर उसे Conversion में क्रिएट कर सकते हैं। हमें यहाँ पर उसी इवेंट का नाम एज it is type करना होगा, Instagram underscore product underscore visit, और हम यहाँ पर सेव कर देंगे। सो, अब Instagram से जितने भी प्रोडक्ट पेजेस को विजिट मिलेंगी उन्हें अपने आप Google Analytics एक Conversion के तौर पर दिखाएगा और इस Conversion इवेंट को आप गूगल एड्स में भी यूज कर सकते हैं, अपनी वेबसाइट की रिपोर्टिंग में भी यूज कर सकते हैं, अपने क्लाइंट को दिखा सकते हैं। नहीं, लेट्स से आप एक सोशल मीडिया कैंपेन हैंडल कर रहे हैं तो आप अपने क्लाइंट्स को दिखा सकते हैं कि हमारे Instagram कैंपेन की वजह से आपके प्रोडक्ट पेजेस को इतने सारे व्यूज मिले हैं Instagram से अकेले। So that will be conversion for you. So so, अभी तक हमने Google Analytics को लिंक कर लिया है, हमने Admin Settings देख ली है जो भी इंपॉर्टेंट Admin Settings होती हैं, इसके अलावा हमने Events और Conversion को देख लिया है। अब इसके बाद हम कुछ इंपॉर्टेंट जो प्रोडक्ट हैं गूगल के उनके साथ में लिंक करने का तरीका देख लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल गूगल एड्स के साथ में लिंक करना अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप होता है। तो यहीं पर डेटा डिस्प्ले के नीचे आपको प्रोडक्ट लिंक का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसे जैसे ही आप ओपन करते हैं तो गूगल एड्स लिंक्स नाम का एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है लिंक करने का ऑप्शन, आप लिंक बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस विंडो पर आपको अपने गूगल एड्स अकाउंट को सेलेक्ट करने का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे choose Google ads accounts button पर और यहाँ पर हमारी इस ईमेल आईडी के साथ में दो गूगल एड्स अकाउंट ऑलरेडी बने हुए हैं। अगर आपकी ईमेल आईडी को किसी और गूगल एड्स अकाउंट का एक्सेस मिला हुआ है तो वो भी यहाँ पर इस लिस्ट में दिखाई देगा। यहाँ पर लेट से मैं इस गूगल एड्स अकाउंट को कनेक्ट करना चाहता हूँ, मैं इसे सेलेक्ट करूंगा और इसके बाद कंफर्म बटन पर क्लिक कर देता हूं। इसके बाद मुझे नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर जो ऑप्शन ऑलरेडी टिक्ड है इनको आप बाय डिफॉल्ट टिक रहने दें। और इसके बाद यहाँ पर थोड़ी बहुत और सेटिंग्स हैं, आप इन्हें ऑन रहने दें और सबमिट बटन पर क्लिक कर दें और आपका ये जो गूगल एड्स अकाउंट है वो इस Google Analytics अकाउंट के साथ में कनेक्ट हो चुका है। इस कनेक्शन का फायदा ये होता है कि Google Analytics का जितना भी डेटा है वो गूगल एड्स अकाउंट के साथ में ऑलरेडी सिंक होने लगता है। गूगल एड्स से आने वाली विजिट्स आपको Google Analytics में दिखाई देंगी और Google Analytics में जो भी डेटा कलेक्ट हो रहा है यूजर्स का उसे आप यूज कर सकते हैं ऑडियंस और सेगमेंट्स बनाने में गूगल एड्स सेटिंग्स के अंदर। इसी तरह से आप अपने गूगल एडसेंस अकाउंट्स को कनेक्ट कर सकते हैं अपने Google Analytics अकाउंट के साथ में, एड मैनेजर को लिंक कर सकते हैं, big query, display and video 360 links को कनेक्ट कर सकते हैं, सर्च कंसोल को भी एक्चुअली में आप यहाँ पर लिंक कर सकते हैं। सर्च कंसोल पर हम एक बार लिंक करके देखते हैं। सर्च कंसोल लिंक्स ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और इसके बाद अगेन मुझे यहाँ पर लिंक बटन पर क्लिक करना होगा और फिर से सेम तरीका है, यहाँ पर चूज अकाउंट्स बटन पर क्लिक करूंगा मैं और इस वेबसाइट को जिसको मैंने ऑलरेडी कनेक्ट कर लिया है अपने अकाउंट के साथ में, यहाँ पर कंफर्म बटन पर क्लिक करूंगा और यहाँ पर गूगल सर्च कंसोल कनेक्ट होने वाला है। सिर्फ मुझे क्लिक करना होगा इस नेक्स्ट बटन पर। इसके बाद अपनी वेब स्ट्रीम को सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पर इस बटन को क्लिक करता हूं मैं और ये हमारा GA tutorial साइट नाम की जो स्ट्रीम हमने बनाई थी इसको सेलेक्ट कर लेते हैं, इस चूज बटन को क्लिक करते हैं और फिर इसके बाद नेक्स्ट बटन पर क्लिक करेंगे और सबमिट कर देंगे। सो हमारी demo Google search console property हमारे इस Google Analytics अकाउंट के साथ में कनेक्ट हो चुकी है। इसे यहाँ पर क्लिक कर देते हैं और ये सारा कनेक्शन हो चुका है। सो Google Analytics की जितनी भी बेसिक प्रॉपर्टीज हैं, जितनी भी बेसिक सेटिंग्स हैं, वो सारी की सारी हमने कर ली हैं। सो अब आपका Google Analytics अकाउंट आपकी बाकी सारी प्रॉपर्टीज के साथ में कनेक्ट हो चुका है और अब हम आते हैं रिपोर्टिंग के ऊपर, जहां पर हम रिपोर्ट सेक्शन को देखेंगे और इसके बाद एक्सप्लोर को देखेंगे और इसके बाद हम आएंगे एडवर्टाइजिंग टैब पर। सो यहाँ पर हम क्लिक करते हैं रिपोर्ट्स पर। सो ये था Google Analytics सीरीज का सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट में हम जानेंगे कि आखिर Google Analytics की रिपोर्ट्स को आप कैसे मैनेज कर सकते हैं, कैसे ओन कर सकते हैं, कैसे आप कस्टम रिपोर्ट बनाएंगे, कैसे उन रिपोर्ट्स को कस्टमाइज करके अपने मन माफिक डेटा को आप वहां पर देख सकते हैं। बट ये सारी चीजें होंगी अगले पार्ट में, जिसके लिए आपको कुछ दिन का वेट करना पड़ेगा। मिलते हैं अगले वीडियो में थर्ड पार्ट में। Thank you so much watching this video. My name is Amit Tiwari from tiwari.net and I will see you next time. Take care.